जनदिकार पाटी के अध्यक्ष और मदेपूरा से पुर्विशानसद पप्पु यादब से जुड़ी इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं पप्पु यादब जो 32 साल पुराने मामले में इस वक्त जेल में हैं और उनके तव्यत खराब होने की वज़़ से वो इस वक्त DMCH में अपना इलाज कर रहे हैं उनके लिए और उनके कारेकरताओं के लिए एक रात बड़ी खबर है उनकी पतनी रंजीत रंजन ने जो कोट में जमानत के लिए अरजी की थी उसे पतना हाई कोट ने मंजूरी दे दी है इसका यही मतलब है कि आप उनके जो वकील है वो E-Filing का काम आज कर सकते हैं इसके पहले मधिपूरा सेशन कोट ने पप्पो यादब को जमानत देने से इनकार कर दिया था जिसके बाद पपो यादब के कारेकरताओं में मायूसिया देखने को मिली साथी जाब सुप्रीमो पप्पो यादब ने भी दुख जाहिर किया था लेकिन इस वक्त की जो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कि आज जन अधिकार पाटी के सुप्रीमो पप्पो यादब के वकील कोट में इफाइलिंग कर सकते हैं क्योंकि हाइकोट ने जो उनकी पतनी रंजीत रंजन है उन्होंने जो हाइकोट से अपील की थी उनकी अपील को मन्जूरी मिल गई है दरसल पटना हाई कोट में इंदिनों गर्मी की छुट्टी चल रही है और इस दौरान हाई कोट में जमानत याचिका दायर करने पर रोक लगी हुई है लेकिन पपो यादब की तरब से जमानत याचिका दायर करने के लिए हाई कोट से आगरह किया गया था इसे अती महतपून मामला बताते हुए हाई कोट से पपो यादब की पतनी पुर्विसांसद रंजीत रंजन ने जो आगरा किया उसे कोट ने सुईकार कर लिया है अब पपो यादब की जमानत याचिका पर पटना हाई कोट में सुनवाई हो पाएगी लेकिन इसके पहले उनके वकीलों की तरफ से कोट में बेल की इव फाइलिंग की जाएगी और वही आपको बता रहे हैं कि उनके वकील यादब के वकील आज हाई कोट में इव फाइलिंग कर सकते हैं आपको बताते चले कि पपो यादब 32 साल पुराने अपहरन के मामले में इस वक्ट जेल के अंदर है दर्भंगा के DMCH में बीमार पपो यादब का इलाज चल रहा है पपो यादब की तरफ से इस मामले में गिरफ्तारी के बाद पहले भी पटना हाई कोट से सुनवाई का आगरह किया गया था लेकिन कोट ने तब इसे अती महतपून मामला मानने से इनकार करते वे सुनवाई नहीं की थी बाद में पप्पो यादब मदेपूरा की निचली अदालत में गए थे मदेपूरा के ACJM कोट ने पप्पो की जमानत याचिका खारीच कर दी थी बाद में पप्पो सेशन कोट गए सेशन कोट ने भी उन्हें कई नियम सर्तों के साथ जमानत देने से मना कर दिया लेकिन अब पप्पो यादब की जमानत अर्जी पर पटना हाई कोट में सुनवाई संभव हो पाएगी और पप्पो यादब के जो वकील हैं वो आज हाई कोट के अंदर E-Filing का जो काम है वो कर सकते हैं चुकि पप्पो यादब की पतनी और पुर्व सांसर रंजीत रंजन ने जो आग्रह किया था उसे कोट ने अतियाविशक मामला मानते हुए सुईकार कर लिया है और अब उनकी सुनवाई एक पर फिर से पप्पो यादब की जमानत याजिका पर सुनवाई बहुत जल्द हो सकती है बन रहे हैं फर्स्ट बिहार जारकन के साथ धन्यवाद